ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें महें सलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा सेल फाटा के पास मापा रोड पर कल एक भयानक हाथसा हो गया एक यूवक रोड पार करते वक्त एक कैंटेनर की चपेट में आ गया घटना कल रात करीब 9 बजे के आसपास की है इस हाथसे में यूवक बुरी तरह से घायल हो गया है घायल यूवक का नाम मुस्लिम है उसकी उम्र करीब 30 वर्स है मुस्लिम लखी कंपॉन परिसर का रहने वाला है रोड क्रोस करते वक्त कैंटेनर की चपेट में आ गया जिसमें उसके दोनों पैरों के उपर से कैंटेनर का पहिया चढ़ गया हालात बहुत ही गंभीर थी दोनों पैर लगभग कट गया है उस वक्त जानकारी ट्राफिक पुलिस को भी दी गई मगर घटना पर मौझूद लोगों ने बताया कि पुलिस काफी देर से पहुँची जिसके बाद घायल मुस्लिम को काल सेखर अस्पताल में भरती किया गया है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टाइम